Bhupendra Patel सरकार ने आज अपना तीसरा बजट पेश किया, जिसके अंदर अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश किया गया। तीन लाख बत्तीस हजार करोड़ का ये बजट दिया गया है, जिसके अंदर सरकार का दावा है कि उन्होंने हर वर्ग का ख्याल रखा है, सभी वर्ग को जो है खुश करने के लिए कुछ ना कुछ दिया गया है, ऐसा दावा गुजरात सरकार ने किया है। साथ ही तीन बड़ी योजनाओं की भी जो है वो घोषणा की गई है। नमो लक्ष्मी योजना, जिसके तहत जो बच्चियां हैं जो कक्षा नौ से बारह में पढ़ेंगी उनके लिए स्कॉलरशिप दी जाएंगी। दस लाख बच्चियों को इससे फायदा होगा, ऐसा सरकार का दावा किया गया है। साथ ही गर्भवती महिलाओं के लिए नमोश्री योजना, जिसमें उनको भी बारह हजार की सबसे मतलब जो है सहायता की जाएगी, उनके लिए भी बारह हजार जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए बारह हजार की सहायता की घोषणा की गई है। पीएम पोषण योजना में जो है वो सिक्सटी परसेंट बढ़ोतरी की गई है। साथ ही नमो सरस्वती योजना जो लाई गई है ताकि ग्यारह और बारह कक्षा में जो है साइंस पढ़ने वाले बच्चे ज्यादा आए और उनको पच्चीस हजार तक की स्कॉलरशिप दी जाएगी। तो ये तीन बड़ी घोषणाएं जो है वो गुजरात सरकार ने की हैं। इसके अलावा अयोध्या धाम में गुजराती यात्रिकों के लिए जो है एक यात्री भवन भी बनाया जाएगा, जिसकी घोषणा आज बजट में की गई। राम राज्य की तर्ज पे बजट जो है वो लाया गया है। कहा गया है कि राम राज की जो है वो बातें ध्यान में रखकर पांच स्तंभों पर जो है ये बजट पेश किया गया है। साथ ही अब जो है गुजरात में इमरजेंसी सेवाओं के लिए जो अलग अलग नंबर थे, पुलिस के लिए या फिर इमरजेंसी के लिए एक सौ आठ था, पुलिस के लिए सौ नंबर था, तो इन सबको हटाकर जनरक्षक सेवा के नाम से जो है जनरक्षक योजना के तहत एक ही नंबर इमरजेंसी सेवा के लिए कर दिया गया है, वो एक सौ बारह नंबर जो है कर दिया गया है और वो आने वाले दिनों में वो नंबर भी कार्यान्वित हो जाएगा। तो ये एक बड़ा बदलाव गुजरात सरकार ने किया है। सरकार का दावा है कि साल दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर गुजरात के प्रति व्यक्ति जो आय है वो बढ़कर दो लाख तिहत्तर हजार रुपए हुई है। तो ये दिखाता है कि गुजरात ने कितना आर्थिक विकास किया है और लोगों की आय बढ़ी है, लोगों के लिए काफी सारी योजनाओं की घोषणा की गई है। साथ ही देश का जो औद्योगिक उत्पादन है उसके अंदर गुजरात का हिस्सा अठारह प्रतिशत है। तो ये दिखा रहा है कि गुजरात भी देश के विकास के लिए कितना बड़ा और महत्वपूर्ण राज्य रहा है। जिस तरह से गुजरात का विकास हो रहा है उससे देश का भी जो है विकास ज्यादा हो रहा है, ये बात भी सरकार की ओर से कही गई। और साथ ही सबसे बड़ा जो सरकार का दावा रहा है, दो हजार सैंतालीस तक जो राज्य की अर्थव्यवस्था है अभी पॉइंट अट्ठाईस ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर, उसको बढ़ाकर तीन पॉइंट पांच ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर जो है वो किया जाएगा। ये बड़ा दावा गुजरात सरकार ने अपने रोड में कहा है। कहा है कि ये दो हज़ार सैंतालीस का विकसित भारत का जो पीएम का लक्ष्य है उसके अंदर विकसित गुजरात, कैसे गुजरात आगे बढ़ेगा उसकी बात की गई है। वहीं विपक्ष ने सरकार के बजट को जो है ग्लोसी करार दिया है। विपक्ष का साफ तौर पे दावा रहा है कि सरकार ने भले दावे किए हों कि इसके अंदर कोई नया टैक्स नहीं लाया गया, पर सरकार के पास अब नया टैक्स लगाने की कोई जगह नहीं बची थी, इसीलिए सरकार कोई टैक्स नहीं लाई है। पर सरकार ने जो है किसानों की आय दुगनी करने के या आय बढ़ाने के कोई रास्ते नहीं दिखाए, ना युवाओं के नए रोजगार की बात की गई है। इन सारे मुद्दों पर विपक्ष ने जो है वो सरकार की टीका की है। कहा है कि सरकार ने कोई ऐसा विजन नहीं दिखाया जिससे युवाओं को रोजगार बढ़ पाए, युवाओं को रोजगार मिल पाए। इस तरह का कोई विजन इस बजट में नहीं देखने को मिल रहा है। सिर्फ नाम बदले गए हैं और बड़ी बड़ी जाहिरातें की गई हैं, यानी कि एक ग्लोसी चित्र दिखाने का प्रयास जो है सरकार ने किया है, ऐसा दावा जो है विपक्ष ने भी किया है। और विपक्ष आरोप लगा रहा है सरकार पर कि सरकार के पास बहुत कुछ था देने के लिए, पर सरकार ने इस बजट में किसी को भी जो है कोई बड़ी राहत नहीं दी है, चाहे वो युवाओं की बात हो, विद्यार्थियों की बात हो या फिर किसानों की बात हो, किसी के लिए सरकार जो है कोई एक बड़ी योजना नहीं ला पाई है। लोकसभा चुनाव से पहले सरकार के पास ये आखिरी मौका था जब सरकार किसी को लुभा पाए, पर विपक्ष का माने तो सरकार किसी को लुभा नहीं पाई। वही सरकार कह रही है कि हमने हर वर्ग वर्ग को, हर वर्ग को कुछ ना कुछ दिया है और इसीलिए ये बजट काफी अच्छा और ऐतिहासिक है। गांधीनगर से कैमरा मितेश रावल के साथ ब्रजेश जोशी, BIZ Tak.